वेलिखम तो सिविल वर्ड और आद का जो हमारा तॉपिक रहने वाला है वो रहेगा टेक्टोनिक प्लेट्स टेक्टोनिक प्लेट्स में मेजर प्लेट्स और माइनर प्लेट्स अफ अर्थ दोनों आती है तो मैं इस टॉपिक में आपको बताने वारा हूं कि टेक्टोनिक प्लेट्स 7 major tectonic plates कौन कौन सी है and 7 minor sorry 7 major tectonic plates कौन सी है and 7 minor tectonic plates of earth कौन कौन सी है तो सबसे बहले हम अब बताता हूँ 7 major tectonic plates सबसे बहले यह देखिए जो major plates होती है और minor plates उसमें difference क्या होता है major plates जो होता है उनका जो area होता है वो greater than 20 million kilo meter square से बड़ा होता है वो होती है 7 major tectonic plates और ऐसे अगर मैं 7 minor tectonic plates की बात करूँ तो उनका जो area होगा वो होगा is lower than 20 million kilo meter square तो सबसे पहले हम आपको 7 major plates 7 major tectonic plates के बारे हम बताता हूँ पहले होती है African plates दूसरी Antarctic plates तीसरी Indo-Australian plates चौथी North American plate पाचवी Pacific plate छटी South American plate और साथवी European plate यह जो Pacific plate होती है यह सबसे largest plate होती है और जो North American plate होती है उस second largest plate होती है अब मैं आपको दिखाता हूँ कि यह world जो मैं पे उसमें कहा कहा यह है सबसे पहले होती है African plate यह जो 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 सेवन्त होती है यूरोशियन प्लेट अब मैं आपको बताता हूं सेवन माइनर टेक्टोनिक प्लेट्स जिनका एरिया 20 मिलियन किलोमेटर स्कार से कम होता है वह कौन-कौन सी है पहली है अरेबिन प्लेट्स दूसरी है केरिबियन प्लेट्स तीसरी है कोकोस प्लेट्स यह इस जगह होती है चोती है जुआन डी फोकस प्लेट्स यह वर्ल्ड मैप में यहां होती है उसके बाद आती है पांचवी प्लेट्स इंडियन प्लेट्स यह इस जगह होती है नंबर 6 नजहाका प्लेट यह जगह होती है 511 अनबर 7 फिलिपीन सी प्लेट यह जगह होती है इस तरह से लोच अप्लोंच प्लेट होती है हमारी अर्स के ओकर 7 मेजर प्लेट नियवास माइनर प्लेट वह होती है कि अईगा है कि अईगा है